कि दूस्तो δा्द तो सभी के पास है लेंग कि आप जानते हैं कि दात सपथ की होते हैं दोस्तो क्या आपने कभी सोच आ है ये ठंडे जिससे आने वाली वीडियो की नौट केसन आपको मिलता रहे फैक्ट नमबर वन चैरी की खुबसूरती के लिए दातों को साफ होना ज़वरी है तो दोस्तों आप सभी जानते हो कि दात क्यों सफेद होती हैं अक्सर ये बात आपने सोचा ही होगा तो आए जाने दरसर हमारे दात कई पर्दों से मिलकर बने होती हैं इनमें सबसे बहारी परद दंत वलक या चीज़े एनिमल भी बोलती हैं जिसका मुग के तर्थ तो कैलिसम होता है या एनिमल सफेद रंका होता है और इसी के उबस्तिती के कारण दात हमारे सापेद दिखाई देते हैं फैक नमबर दो घंडे देशों में चील के जम जाने के बाद वहाँ के चले जीव कैसे रहते हैं अक्सर आपने या सोचा ही होगा इसमें कोई बड़ी बात नहीं है दरसल बात ऐसे है बरब के बाहर का तापमान भले कितना भी कम हो लेकिन अंदर आप जान का हराम रहेंगे की बरब के नीचे का तापमान यानि की पानी का नीचे का तापमान 4-6 टिक्री तक ही रहता है इसलिए नदी तलाप में बरब चम जानने के बाद वहांगे चलीजी जन्तु अपनी सवाना उस्था में जीवान आपन करते हैं फैक्ट नमबर 3 प्रेंगे पट्रियों के आसपास पत्तर के टुक्रे क्यों डाले जाते हैं दसर ट्रेंग बहुत ही तेजी से चलती है और जब ट्रेंग चलती है तो पट्रियों में बहुत तेजी से कमपन होते रहते हैं इसी वाइबरेशन के कारण पट्रियों इधर उधर ना हिले इसलिए पट्रियों के आसपास पत्तर के टुक्रे डाले जाते हैं यह पत्रियों पर स्प्रिंग का काम करती है जब पत्रियों के ट्रेन से गुजरता है तब यह नीचे की तरब दब जाती है और जब ट्रेन गुजर जाती है तब अपनी जगह वापस आ जाती है इन पत्रों के टुक्रों के वज़े से एक फायदा यहां भी होता है पत्रियों के आसपाद झाड़ी नहीं उखते, अगर पट्रियों के आसपाद इसकी जगह सेमेंट या कुछ और डाला जाए, तो कमपण की वजह से जगह बन जाएगी, और पट्रिया इधर से उटक्षक जाएगी, इसी के चलते ही पट्रियों के आसपाद पत्ता के ठूगर डाले जात आज हम अजाई से बता सकते कि कौन सा इंसान बुड़ा है वा कौन सा जवान है क्या आप जानते कि इंसान बुड़ा क्यों होता है बुड़ाफा हर इंसान को सामना करना पड़ता है दरसल हर इंसान के सरीर में समय के साथ साथ अनेक परिवदन होते रहती है और साथ ही अनेक जविक किरिया होते रहती है हुमाय सभी कोशिकायं जिसे हम बाडी वने का अनुवा करते हैं जो कि समय के साथ साथ सथ बनते हैं मेर वाहर Sumerky हमें अपनी देखवाल करनी चाहिए दोस्तों स्वस्त रहने के लिए डेली योग वयाम मेडिरेशन करना चाहिए तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मज़ेदा टॉपिक के साथ